हेलो स्टूडेंट, ये हमारा ऑप्टिक्स सीरीज का लेक्चर नंबर 17 है और पूरी उम्मीद है कि लेक्चर नंबर 1 से लेकर लेक्चर नंबर 16 तक आप हमारे वीडियोस को देखे होंगे और निश्चित रूप से सीरियसली पढ़ाई कर रहे होंगे, आप अपना नोट्स तैयार कर रहे होंगे। लेक्चर नंबर 17 में हम प्रकाशिक यंत्रों के बारे में बताएंगे जिसको ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स कहते हैं। और सेशन को शुरू करने से पहले हम चाहेंगे कि आप किस बोर्ड के हो, अपने बोर्ड का नाम आप हमको लिख के बताओ कमेंट में। देखो, हम सबसे पहले बात करते हैं प्रकाश के बारे में। लाइट तमाम प्रकार की ऊर्जाएं होती हैं, उसी प्रकार से लाइट भी प्रकार की ऊर्जा है। आप जानते हो प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है जो हमारे नेत्रों में दृश्य संवेदना उत्पन्न करती है और प्रकाश के माध्यम से ही आप हमको देख पा रहे हो और कभी लाइव क्लास आपका डायरेक्ट चलेगा तो हम आपको भी देख पाएंगे। प्रकाश के माध्यम से ही हम सुदूर स्थित वस्तुओं को देख पाते हैं। सुदूर इसका तात्पर्य यहाँ पे क्या, ग्रह नक्षत्र तारा इत्यादि का अध्ययन या उनको देखना, अगर प्रकाश न होता तो क्या उनको हम देख पाते हैं, ठीक। और अति सूक्ष्म वस्तुओं को भी देख पाते हैं, छोटे छोटे कणों को भी देख पाते हैं। अच्छा, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट यानी प्रकाशिक यंत्र ऐसे यंत्र हैं जिसमें प्रकाश ऊर्जा का इस्तेमाल किया जाता है। सबसे पहले आपको हम पढ़ाएंगे नेत्र की समंजन क्षमता के बारे में, अकोमोडेशन पावर ऑफ आई। कभी आपने सोचा कि किसी की मान लो आंख खराब है, नज़दीक की वस्तु को नहीं देख पा रहा है, दूर की वस्तु को नहीं देख पा रहा है, ठीक। तो पहले के ज़माने में क्या होता था कि लोग दो दो चश्मा रखते थे। एक चश्मा जेब में किस चीज़ का है, पढ़ने वाला है, दूसरा किस चीज़ का, गाड़ी चलाने वाला। फिर बाईफोकल लेंस आ गया, अब बाईफोकल लेंस का इस्तेमाल करते हैं। नीचे की तरफ देखोगे तो पढ़ने का लेंस लगा हुआ है, सामने की तरफ देखोगे तो गाड़ी चलाने के लिए आपका वहाँ पे लेंस लगा हुआ है। कभी आपने सोचा कि ऊपर वाले ने हमारे आपके नेत्र में भी एक लेंस फिट कर रखा है और उस एक ही लेंस से हम दूर की वस्तुओं को भी देख पाते हैं और नज़दीक की वस्तुओं को भी देख पाते हैं, तो आखिर कैसे संभव हो पाता है? जानते हो, अपने नेत्र लेंस के द्वारा फोकस दूरी को एडजस्ट करने की जो क्षमता होती है उसी को हम कहते हैं अकोमोडेशन पावर ऑफ आई, या उसी को हम कहते हैं नेत्र की समंजन क्षमता। इसके पहले के लेक्चर नंबर 16 और लेक्चर नंबर 15 में मैंने आपको समझाया था नेत्र के बारे में, काफ़ी डिटेल स्टडी कराई थी। लेकिन यहाँ पर एक बार फिर हम उसको समझाने जा रहे हैं क्योंकि आगे की पढ़ाई के लिए उसको बेहतर जानना जरूरी है। एक हम लेंस की बात करें, आप जानते हो लेंस की फोकस दूरी का फार्मूला होता है one upon F that is equal to N minus one और one upon R one minus one upon R two, ठीक। अच्छा, हमारे आपके नेत्रों में कौन सा लेंस है जानते हो? कॉन्वेक्स लेंस, उत्तल लेंस, ठीक। तो मान लो कॉन्वेक्स लेंस ऐसे है ये, ठीक। अच्छा, मान लो कि दोनों फोकस दूरियां इसकी बराबर हैं, आर वन बराबर भी आर और are to बराबर भी आर. जिस गोले का हिस्सा है, अगर आपसे कहें कि गोला पूरा करो तो आप जानते हो गोला इसी प्रकार तो पूरा करोगे तो सेंटर कहाँ पड़ेगा, इस तरफ, और जब सेंटर इस तरफ पड़ेगा तो निश्चित रूप से आपका आर वन का मान किसमें होगा, प्लस में, तो ये प्लस में हो गया। अच्छा, जो इधर का पोर्शन है, आप कहें जिस गोले का हिस्सा गोला पूरा करो तो ऐसे तो पूरा करोगे तो सेंटर इस तरफ पड़ेगा तो इसका मान किसमें होगा, माइनस में होगा ये, ठीक। अब ऐसी कंडीशन में अगर यहाँ पे वैल्यू रखें आप देखना तो one upon F that is equal to N minus one, फिर वन अपान और यहाँ पे वन अपान। अब आप जानते हो आर वन की जगह पे क्या होगा, प्लस are, ठीक, और आर टू की जगह पे क्या होगा, माइनस आर। इसको जरा सॉल्व करते हैं तो one upon F that is equal to N minus one, और यहाँ पे हो जाएगा one upon R, minus minus plus हो गया वन अपान आर, तो one upon F that is equal to N minus one, और यहाँ पे क्या हो जाएगा टू अपान आर। तो इस प्रकार से आप देखोगे F that is equal to R upon two, और यहाँ पे क्या हो जाएगा एन माइनस वन। ये आप पूछोगे फार्मूला क्या आप दिखा रहे हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण फार्मूला है नेत्र के बारे में समझने के लिए। जानते हो F is directly proportional to R, मतलब जो नेत्र लेंस हमारे आपके आंख में फिट है, ऊपर वाले ने दे रखा है, अगर उसकी वक्रता त्रिज्या आर का मान बढ़ता है तो फोकस दूरी क्या होगी, बढ़ेगी। अगर आर का मान घटता है तो फोकस दूरी घटेगी। आपको बताएं, दो डिजाइन बना रहे हैं, एक डिजाइन ये और दूसरा डिजाइन ये, इसका नाम ए और इसका नाम बी। अगर आपसे पूछें कि बताओ दोनों में से किसकी वक्रता ज्यादा है, वक्रता मीन्स क्या, टेढ़ापन, तो निश्चित रूप से आप कहोगे कि सर बी की वक्रता ज्यादा है और ए की वक्रता कम है। अब अगर आपसे पूछे वक्रता त्रिज्या किसकी ज्यादा है, तो देखो वक्रता त्रिज्या होती क्या, पहले आप समझो। जिस गोले का हिस्सा अगर गोला पूरा करो ऐसे, तो यही तो पूरा होगा, सेंटर यही तो हुआ। तो ऐसी कंडीशन में ये जो डिस्टेंस आप देख रहे हो ये, यही तो वक्रता त्रिज्या इसकी कहलाएगी। अच्छा, अगर इस आपसे कहें इसको पूरा करो, ये गोला ऐसे पूरा हुआ, सेंटर ये हुआ, तो इसकी वक्रता त्रिज्या इतनी होगी ये, ठीक। तो आपने क्या देखा, इसकी वक्रता ज्यादा है तो इसकी वक्रता त्रिज्या कम है, इसकी वक्रता कम है, कर्वेचर कम है तो इसकी वक्रता त्रिज्या ज्यादा है। सीधी सी बात, वक्रता जितनी ज्यादा होगी वक्रता त्रिज्या उतनी ही कम होगी, और वक्रता जितनी कम होगी वक्रता त्रिज्या उतनी ही ज्यादा होगी। और फिर आप यहां पे देखना, और वक्रता त्रिज्या जितनी ज्यादा होगी फोकस दूरी उतनी ही ज्यादा होगी। तो मान लो हम दूर की वस्तु को देखते हैं, तो दूर की वस्तु को देखना फोकस दूरी ज्यादा होनी चाहिए। फोकस दूरी ज्यादा होने का मतलब कि आर का मान भी क्या ज्यादा होना चाहिए, और आर का मान ज्यादा होने के लिए वक्रता मतलब टेढ़ापन क्या कम होना चाहिए। मतलब दूर की वस्तु को देखने के लिए हमको इस टाइप के लेंस का उपयोग करना होगा। और जब हम नजदीक की वस्तु को देखेंगे तो फोकस दूरी कम होनी चाहिए। फोकस दूरी कम होने के लिए वक्रता त्रिज्या भी कम होनी चाहिए, और वक्रता त्रिज्या कम होने के लिए वक्रता ज्यादा होना चाहिए। मतलब इस प्रकार से हमारे आपका नेत्र, ये इसके पहले के लेक्चर में हम आपको डिटेल में समझा चुके हैं। आप देखना हम इसी लेंस की बात कर रहे हैं, ये ये लेंस, ये, ठीक। देखो होता क्या चीज है, जो इसका इधर का पोर्शन है आप समझना, ये इसकी वक्रता कम होती है इधर के पोर्शन की, हम इसकी बात कर रहे हैं ये, ठीक। अच्छा, जो उधर का पोर्शन है मतलब नेत्र के भीतर की तरफ का पोर्शन, इसकी वक्रता ज्यादा होती है ऐसे, ये आप यूं कह सकते हो आर वन और यहाँ पे आर टू, ठीक। अब होता क्या है, जब हम दूर की वस्तुओं को देखते हैं तो उस समय ये पोर्शन आपका जो है आर टू, ये आपका इधर साइड में होता है, मतलब आप यूं कह सकते हो इसकी वक्रता क्या होती है, कम होती है। और वक्रता कम होगी तो वक्रता त्रिज्या अधिक होगी, और वक्रता त्रिज्या अधिक होगी तो फोकस दूरी अधिक होगी, हम दूर की वस्तुओं को देख पाएंगे। और जैसे जैसे वस्तु नजदीक आती जाती है या हम वस्तु के नजदीक पहुंचते जाते हैं तो वैसे वैसे कम फोकस दूरी चाहिए, तो कम फोकस दूरी के लिए क्या आर का मान भी कम चाहिए, और आर का मान कम होने के लिए वक्रता ज़्यादा होनी चाहिए। तो जैसे जैसे आप जानते हो वस्तु नज़दीक आती जाए, हम वस्तु की तरफ बढ़ते जाएं, तो ऐसी कंडीशन में इसकी वक्रता लगातार ये ऐसे ये बढ़ती जाएगी ऐसे। तो आप जानते हो वक्रता को चेंज करके वक्रता त्रिज्या बदलते हैं, और वक्रता त्रिज्या के बदलने से फोकस दूरी बदलती है, और फोकस दूरी के बदलने की क्षमता को हम क्या कहते हैं, नेत्र की समंजन क्षमता। जब हम दूर की वस्तु को देखेंगे तो आप जानते हो नेत्र लेंस इस प्रकार से ऐसे होगा, आप यूं कह सकते हो वक्रता क्या बहुत कम है, ठीक, तो वक्रता त्रिज्या बहुत अधिक है, और वक्रता त्रिज्या बहुत अधिक है तो फोकस दूरी भी क्या होगी, अधिक होगी, हम दूर की वस्तुओं को देख रहे हैं। लेकिन जैसे जैसे वस्तु नजदीक आती जाएगी, करीब आती जाएगी, ये जो नेत्र लेंस है चारों तरफ से मांसपेशियों से यहाँ पे क्या जकड़ा हुआ है, और जब जकड़ा हुआ है तो जैसे जैसे वस्तु नजदीक आती जाएगी मांसपेशियां सिकुड़ती जाएंगी, और जब मांसपेशियां सिकुड़ती जाएंगी तो ऐसी कंडीशन में जो नेत्र लेंस है वो ऐसे ऐसे फूलता जाएगा, ऐसे ऐसे। वस्तु और नजदीक आई, मांसपेशियां और सिकुड़ी और फूला, वस्तु और नजदीक आई, मांसपेशियां और सिकुड़ी और फूला, इस प्रकार से ऐसे फूलता जाएगा, फूलता जाएगा, ठीक। तो आप जानते हो नेत्र लेंस के फूलने से वक्रता बढ़ती है, और वक्रता जब बढ़ती है तो वक्रता त्रिज्या घटती है, वक्रता त्रिज्या घटती है, फोकस दूरी घटती है, और उसी लेंस से हम वस्तु करीब आ जाए तो उसको भी हम देख पाते हैं। अच्छा, आपको जानकारी दें, अक्सर जो आपका इसका द्वितीय वक्रता त्रिज्या यही चेंज होता है। दूर की वस्तुओं को देखेंगे तो नेत्र लेंस की वक्रता कम होगी, वक्रता त्रिज्या अधिक होगी, फोकस दूरी अधिक होगी, हम दूर की वस्तुओं को देख पाएंगे। वस्तु नजदीक आती जाएगी तो वक्रता लगातार वहां पे क्या बढ़ती जाएगी, वक्रता त्रिज्या घटती जाएगी, फोकस दूरी घटती जाएगी, हम नजदीक की वस्तुओं को भी देख लेंगे। तो एक ही नेत्र लेंस से हम नजदीक की और दूर की दोनों वस्तुओं को हम देख पाते हैं। नेत्र अपने आप अपने वक्रता को एडजस्ट कर लेता है। इसी क्षमता को हम क्या कहते हैं, नेत्र की समंजन क्षमता, accommodation power of eye. Next heading है दर्शन कोण, विजुअल एंगल। जानते हो कोई भी वस्तु हमारे आपके नेत्रों पर जितना कोण बनाती है उसी कोण को हम कहते हैं दर्शन कोण, विजुअल एंगल। उसके पहले आप देखना, ये मान लो हमारा आपका नेत्र है ये, और यहां पे कोई वस्तु है ऐसे, वस्तु का नाम कुछ मान लो ए और इसका नाम बी। अब आप देखो ये वस्तु हमारे आपके नेत्र पर कितना कोण बनाती है, कैसे निकालें? जो वस्तु का ऊपर का पोर्शन है वहां से अपने नेत्र पे किरण लेके जाओ ऐसे, और जो नीचे का पोर्शन है यहाँ, यहाँ से किरण लेके जाओ ऐसे, ये ऐसे, ठीक। तो जितना कोण बना ये, इसी को हम थीटा से लिखते हैं या फाई से लिखते हैं, और इसी कोण को हम क्या कहते हैं? दर्शन कोण। अभी हमने आपको समझाया कोई भी वस्तु हमारे आपके नेत्रों पर जितना कोण बनाती है हम उसी को दर्शन कोण कहते हैं। ये वस्तु ए बी है, हमारे आपके नेत्रों पर थीटा कोण बनाई तो यहाँ पे थीटा क्या कहलाएगा? दर्शन कोण। अगर हम फाई लिखें तो फाई भी क्या कहलाएगा? दर्शन कोण। जितना कोण लिखें, अक्सर इसको थीटा फाई या अल्फा बीटा जैसी आपको सुविधा हो आप इस्तेमाल कर सकते हो सिंबल का। जानते हो हर यंत्र के काम करने की एक लिमिट होती है, एक सीमा होती है, और सीमा से अधिक वो यंत्र काम नहीं कर सकता, उसकी क्षमता होती है। आप बहुत अच्छा बाइक चलाते हो, अगर आपसे पूछें बताओ मैक्सिमम किस स्पीड से आप चला सकते हो, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, यही तो आप कहोगे ना। बाइक से आप डेढ़ सौ, दो सौ किलोमीटर प्रति घंटा तो नहीं चल सकते हो, सड़क ही ऐसी नहीं है, या फिर आपका बाइक की औकात इतनी नहीं है। तो आप जानते हो उसकी भी अपनी एक रेंज है कि बस कितनी मैक्सिमम स्पीड आप वहां पे कर सकते हो, कोई भी वाहन हो। उसी प्रकार से जानते हो ऊपर वाले ने भी जो यंत्र हमको आपको मुफ्त में दे रखा है, हम बात कर रहे हैं नेत्र की, इसकी भी क्षमता है। इसकी क्षमता जानते हो कितनी है? एक बटे साठ डिग्री। ये समय में भी उसकी क्षमता भी हम बाद में डिस्कशन करेंगे, पहले आप यहां पे आओ। एक बटे साठ डिग्री का मतलब क्या जान पाए? मान लो कोई वस्तु है, अगर हमारे आपके नेत्रों पर एक बटे साठ डिग्री से अधिक का कोण बनाएगी तो वस्तु सामने हमको नजर आएगी। लेकिन अगर कोई वस्तु हमारे आपके नेत्रों पर एक बटे साठ डिग्री से कम का कोण बनाती है, कोण मीन्स क्या, यही दर्शन कोण, तो वस्तु सामने ही रहेगी लेकिन नजर नहीं आएगी। अक्सर खाना खाने के पहले आपकी मम्मी लोग आपसे कहती होंगी कि बेटा जाओ हाथ धुल के आओ, तो आप भी उनसे लड़ाते हो कि अभी तो दो घंटा पहले हाथ धुले थे साबुन से। आप जानते हो उस दो घंटे में हमारे सराउंडिंग में इतने बैक्टीरिया, इतने जीवाणु, इतने कीटाणु हैं, हमारे हाथों पर चढ़ चुके होते हैं, लग चुके होते हैं, और उनका आकार इतना छोटा, इतना छोटा होता है कि आकार बहुत छोटा होने के कारण आप जानते हैं इसे ए बी है, ए बी जितना कम होगा थीटा का मान क्या होगा, उतना ही कम होगा। तो ऐसी कंडीशन में उनका आकार इतना छोटा होता है कि इनके द्वारा हमारे आपके नेत्रों पर बनाए गए कोण, मतलब दर्शन कोण का मान एक बटे साठ डिग्री से बहुत कम होता है। वो हाथों में चिपके रहते हैं, दिखेंगे नहीं, इसी को हम कहते हैं दर्शन कोण। मान लो यहाँ पे जो हाइट है इसको हम यहाँ पे मान लें एच, ठीक, इस डिस्टेंस को हम मान लें यहाँ पे डी, ठीक, और आप ये भी जानते हो limit theta tends to zero पे थीटा बराबर टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार।
पहले तो इसका मतलब समझें। आप पूछोगे थीटा टेंड्स टू जीरो का मतलब क्या हुआ, एक बात समझना, देखो थीटा टेंड्स टू जीरो का मतलब ये नहीं कि थीटा का मान जीरो हो गया। थीटा टेंड्स टू जीरो का मतलब हुआ कि बस अब जीरो की तब जीरो, लेकिन जीरो नहीं। अगर जीरो होता तो हम थीटा बराबर जीरो लिखे होते। जैसे कोई व्यक्ति है, मान लो बीमार है, हॉस्पिटल में एडमिट है, बचने की उम्मीद बिल्कुल ना के बराबर है, ठीक, कोमा में है, जो भी आप कह लो, ठीक, बस मन सशंकित है, अब बैड न्यूज़ आया कि तब बैड न्यूज़ आया। अब उसी में अचानक कोई आपको फ़ोन करे क्या हाल है, तो आप यही नहीं कह सकते हो कि जिंदा है या मुर्दा है। आप तो बैड न्यूज़ का वेट कर रहे हो कि बिल्कुल मरने ही वाला जब खबर आ जाए। तो कहने के तात्पर्य आप जानते हो आदमी मरा नहीं है, जिंदा है, लेकिन आप जानते हो मरने की कगार पर है। तो उसी प्रकार यहां पर भी आप देखना कि थीटा का मान जीरो नहीं है, इतना कम, इतना कम है कि बस जीरो की ओर अग्रसर है, जीरो होने ही वाला है, लेकिन जीरो फिलहाल है नहीं। ऐसी कंडीशन में theta that is equal to tan theta. जो मैथ के बच्चे होंगे, मैथ के सर ने आपका इसका डेरिवेशन कराया होगा, करीब आधे पौन पेज का डेरिवेशन है, आपको इसमें नहीं उलझना, खाली आप इतना समझना थीटा का मान अगर आपका बहुत कम है, टेंड्स टू जीरो है, तो थीटा बराबर क्या होता है, टेन थीटा। और जानते हो ऐसी कंडीशन में थीटा बराबर साइन थीटा भी होता है, फिलहाल आवश्यकता नहीं, तुम यहाँ पे नहीं उसका जिक्र कर रहे हैं, आप देखना तो बराबर कितना, लंब बटे आधार। अब आप यहाँ पे हो, कोण के सामने भुजा लंब, तो लंब कितना, एच, आधार कितना, डी, ठीक। तो आप इस प्रकार से कह सकते हो theta is equal to H upon D, यही तो निकला। अब मान लो कोई वस्तु आपके सामने है, ठीक, एच का मान बहुत ज्यादा है, तो एच का मान बहुत ज्यादा होगा तो वस्तु आपके नेत्र पर क्या बड़ा दर्शन कोण बनाएगी, वस्तु आपको बड़ी दिखेगी। वहीं पे मान लो वस्तु अगर दूर हटती जाए और दूर गई और दूर गई और दूर गई और दूर गई, ठीक, अगर दूर हटती चली जाए तो निश्चित रूप से आप जानते हो अगर वस्तु दूर हटेगी डी का मान क्या होगा, बढ़ेगा, और जब डी का मान बढ़ेगा तो निश्चित रूप से थीटा का मान क्या होगा, घटेगा, दर्शन कोण का मान घटेगा, वस्तु जैसे जैसे दूर हटती जाएगी वो छोटी होती जाएगी। और यह भी हो सकता है वस्तु इतनी दूर चली जाए कि वस्तु के द्वारा नेत्र पर बनाए गए दर्शन कोण का मान एक बटे साठ डिग्री से कम हो जाए, वस्तु सामने ही रहेगी लेकिन नजर नहीं आएगी। आसमान में हवाई जहाज उड़ता हुआ आप देखते हो, आपके घर के छत के ऊपर होता है, दिखाई पड़ता है इतना बड़ा सा है, वही हवाई जहाज चलते चलते दूर चलता गया चलता गया, लगातार उसका आकार क्या छोटा होता जाता है, छोटा होता जाता है। तो क्या वास्तव में हवाई जहाज छोटा हो रहा है? नहीं, उसका आकार जितना उतना ही है, लेकिन छोटा आपको क्यों दिख रहा है? क्योंकि जैसे जैसे दूर हटता जाएगा डी का मान लगातार क्या होगा, बढ़ता जाएगा, और जब डी का मान बढ़ेगा तो थीटा का मान घटेगा, और जब जैसे जैसे थीटा का मान घटेगा दर्शन कोण का मान घटेगा, वो आपको लगातार छोटा होता नजर आएगा। और दूर होते होते आपके आंखों से ओझल हो जाता है। तो ओझल क्यों हो जाता है? क्योंकि दूर हटते हटते डी का मान बढ़ते बढ़ते इतना बढ़ गया कि थीटा का मान घटते घटते इतना घट गया कि एक बटे सात डिग्री से भी कम हो गया। वो हवाई जहाज अभी भी सामने से गुजर रहा है लेकिन आपको हमको नजर नहीं आता है। एक छोटा सा प्रैक्टिकल, कभी मौका लगे तो आप करके देखना। अपने घर की छत पे आप जाओ, आसमान में तमामों तारे दिखाई पड़ेंगे। किसी भी एक किनारे कुछ तारों पे अपना ध्यान लगा दो, आठ दस तारों का पूरा ग्रुप है, अब बिल्कुल ध्यान से आप देखो, आपको दिख रहा है दस तारे हैं मान लो, ठीक, अपना ध्यान लगा दो वहां पे। अब उसके बाद बहुत अच्छी क्वालिटी का कोई टेलीस्कोप ले लो और उसी टेलीस्कोप के माध्यम से उन्हीं तारों को आप देखो एक बार, ठीक। तो जब उन तारों को आप देखोगे निश्चित रूप से दस के बजाय ग्यारह तारे बारह तारे नजर आएंगे। तो क्या टेलीस्कोप लगाने से तारे बढ़ गए? नहीं, वो जो ग्यारह बारह तारे आपको नजर आ रहे हैं वो थे, लेकिन आपको जब टेलीस्कोप आप नहीं लगाए थे आपको दस ही तारे दिख रहे थे, बाकी दो क्यों नहीं दिख रहे थे? इसलिए नहीं दिख रहे थे कि वो इतनी दूर इतनी दूर थे, डी का मान इतना ज्यादा था, ठीक, कि उनके द्वारा हमारे आपके नेत्रों पर बनाए गए दर्शन कोण का मान एक बटे साठ डिग्री से कम था, वो सामने ही थे, नजर नहीं आ रहे थे। लेकिन जब टेलीस्कोप आपने लगाया तो टेलीस्कोप ने क्या किया, उसका एक इमेज बनाया, वो इमेज आपके नेत्र के करीब बनाया, भले वो इमेज उनके खुद के आकार से छोटा ही क्यों ना बना, लेकिन जब नजदीक बना तो डी का मान घट गया और डी का मान घटने से थीटा का मान बढ़ गया, वही तारे जो नहीं नजर आ रहे थे वो नजर आने लगे। आप परेशान मत हो, अब इसी के तुरंत बाद हम आपको समझाने जा रहे हैं कि टेलीस्कोप के काम करने का सिद्धांत क्या है और माइक्रोस्कोप के काम करने का सिद्धांत क्या है, किस सिद्धांत पर दोनों कार्य करते हैं। अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि दूरदर्शी के कार्य करने का सिद्धांत क्या है। और जब इसको आप समझ जाओगे तब फिर आपको समझाएंगे सूक्ष्मदर्शी जिसको माइक्रोस्कोप बोलते हो उसके काम करने का सिद्धांत क्या है। और जब सिद्धांत आप समझ जाओगे तो उसके बारे में आपको बताएंगे वर्क कैसे करता है, क्या होता है, काफी डिटेल स्टडी कराएंगे, उसकी मैग्नीफाइंग पावर का फार्मूला भी निकलवाएंगे। आप देखो दूरदर्शी के बारे में, ठीक, ये आपका नेत्र, और मान लो कोई वस्तु यहाँ पे रखी है, बहुत दूर रखी है ऐसे, आप पूछोगे दूर क्यों रखी है? दूरदर्शी से आप दूर की वस्तु को देखोगे ना, टेलीस्कोप से आप नजदीक की वस्तु को तो नहीं देखोगे, ठीक। तो मान लो कोई बहुत दूर स्थित कोई वस्तु है, देखने के लिए आपने टेलीस्कोप लिया, ठीक, अब टेलीस्कोप आपने लगाया, देखा, लेकिन देखने के पहले आप समझना, मान लो टेलीस्कोप अभी नहीं लगाए हो तो ऐसी कंडीशन में देखो, अगर वस्तु को देखने की कोशिश करो तो आप देखो यहां से किरण निकली नेत्र पर गई, यहां से किरण निकली ऐसे और नेत्र पर गई ऐसे, ठीक, और ये कोण बना, इस कोण को मान लो थीटा, ठीक, ये दर्शन कोण, और जो भी दर्शन कोण होगा इसके हिसाब से वस्तु आपको दिखाई पड़ेगी। वस्तु का नाम मान लो यहाँ पे ए बी है। ध्यान रखना अभी आप टेलीस्कोप नहीं लगाए हो। अच्छा मान लो आपने टेलीस्कोप लगा लिया, तो टेलीस्कोप जानते हो क्या करेगा, इसी वस्तु का एक प्रतिबिंब आपके नेत्र के करीब बना देगा, भले वो प्रतिबिंब वस्तु से छोटा ही क्यों ना बने। जैसे हम करके दिखाते हैं आपको, आप देखना, ये लो, आप पूछोगे ये क्या है? टेलीस्कोप आपने लगाया, टेलीस्कोप ने इस वस्तु ए बी का एक प्रतिबिंब बनाया, वो प्रतिबिंब आपके नेत्र के नजदीक बनाया, भले वो प्रतिबिंब वस्तु से छोटा ही क्यों ना हो। ध्यान दो, आप अगर यहां से देखोगे ऐसे, ये ऐसे सीधा ही ये जा रही है, आप कंपेयर करो इससे छोटा है कि नहीं है। तो टेलीस्कोप ने क्या किया, उसी वस्तु ए बी का एक प्रतिबिंब बनाया जो आपके नेत्र के करीब बनाया, भले वो प्रतिबिंब वस्तु से छोटा ही क्यों ना बने। ठीक, अब आप आगे देखना, तो ऐसी कंडीशन में ये वस्तु आपको देखो आपके नेत्र पर ये कोण बनाएगी ऐसे, ये कोण फाई, वस्तु का प्रतिबिंब आपके नेत्र के करीब बना, भले वस्तु से छोटा ही बना, इसका नाम कुछ आप मान लो, इसका नाम ए डैश और इसका नाम मान लो बी डैश। तो ऐसी कंडीशन में आप देख रहे हो कि दर्शन कोण का मान बढ़ गया कि नहीं बढ़ गया, और जब दर्शन कोण का मान बढ़ गया तो इसका मतलब क्या हुआ, वही वस्तु आपको बड़ी नजर आएगी, क्योंकि वस्तुओं का छोटा या बड़ा दिखाई पड़ना इस बात पर निर्भर करता है वह वस्तु हमारे आपके नेत्र पर कितना दर्शन कोण बनाती है। देखो दूरदर्शी और सूक्ष्मदर्शी इन दोनों का मुख्य कार्य होता है दर्शन कोण के मान को बढ़ाना। तो यहाँ पे आपने देखा, फाइनली आपको फिर समझा दें, ये कोई वस्तु था, बहुत दूर रखा हुआ था, जब दूर रखा हुआ था नेत्र पर दर्शन कोण छोटा बन रहा था, स्पष्ट आपको नहीं दिख रहा था, स्पष्ट देखने के लिए आपने टेलीस्कोप का सहारा लिया, टेलीस्कोप ने क्या किया, उसी वस्तु का एक प्रतिबिंब बनाया, आपके नेत्र के करीब बनाया, चाहे वो प्रतिबिंब वस्तु से छोटा ही क्यों न बने, लेकिन उस प्रतिबिंब के द्वारा आपके नेत्र पर बड़ा दर्शन कोण बनाया गया, और जब बड़ा दर्शन कोण बना तो आप जानते हो वस्तु आपको यहाँ पे क्या बड़ी दिखने लगी। अब हम आते हैं सूक्ष्मदर्शी का सिद्धांत क्या है। आप देखना, सूक्ष्मदर्शी से आप क्या करते हो, सूक्ष्म वस्तुओं को देखते हो ना। वस्तु मान लो बहुत छोटा है, जैसे आपको दिखाएं, ये लो ऐसे, ये वस्तु का नाम मान लो आप कुछ ए बी, ठीक। अब आप देखो ये वस्तु आपके नेत्र पर कितना दर्शन कोण बना रहा है, तो आप एक काम करो, यहां से एक किरण अपने नेत्र पे लेके जाओ, एक किरण यहां पे जा ही रही है ऐसे, ये ठीक। तो आप यहां पे देख रहे हो इतना दर्शन कोण इसने बनाया, कुछ भी मान लो आप थीटा फाई अल्फा बीटा जो आपकी इच्छा कहे, मान लो हमने यहाँ पे मान लिया फाई, ये लो ये कोण बन रहा है। अब स्पष्ट नहीं दिख रहा है, क्यों नहीं दिख रहा है, फाई का मान बहुत छोटा है, हमको बड़ा करके देखना है, तो उसके लिए क्या करेंगे, माइक्रोस्कोप का उपयोग करेंगे, सूक्ष्मदर्शी जिसको आप कहते हो, उसका नाम ही है सूक्ष्मदर्शी, छोटी वस्तुओं को दिखाने वाला। वो क्या करेगा, इसी वस्तु ए बी का एक प्रतिबिंब बनाएगा, वस्तु से बड़ा बनाएगा, चाहे वो प्रतिबिंब आपके नेत्र से और अधिक दूर क्यों ना बने। जैसे आपको समझाते हैं, आप देखना, ये लो, माइक्रोस्कोप ने क्या किया, इसी का एक बड़ा प्रतिबिंब बना दिया, भले वो प्रतिबिंब आपके नेत्र से दूर ही क्यों ना बना। तो ऐसी कंडीशन में आप देखना, इसका नाम कुछ मान लो आप, इसका नाम ए डैश और इसका नाम बी डैश, ये इसका नाम ए बी था ना, तो ए की जगह ए डैश और बी की जगह बी डैश, इसी का बड़ा प्रतिबिंब उसने बनाया, भले वो प्रतिबिंब आपके नेत्र से दूर ही क्यों नहीं बना। तो ऐसी कंडीशन में आप देखोगे, अब ये देखो प्रतिबिंब कितना कोण बनाता है, ये लो, ये ठीक, इस कोण को कुछ आप मान लो, मान लो ये कोण है थीटा। अब आप देखना, वस्तु ये, वस्तु ने आपके नेत्र पर फाई कोण बनाया था, फाई का मान बहुत कम था, वस्तु बहुत छोटा नजर आ रहा था, आपने माइक्रोस्कोप लगा दिया, सूक्ष्मदर्शी लगा दिया, सूक्ष्मदर्शी ने इसी वस्तु एबी का एक बड़ा प्रतिबिंब बना दिया, भले वो प्रतिबिंब आपके नेत्र से दूर ही क्यों नहीं बना। ऐसी कंडीशन में इस प्रतिबिंब के द्वारा आप देख रहे हो आपके नेत्र पर बनाए गए दर्शन कोण का मान क्या हुआ, बढ़ गया, थीटा का मान बढ़ गया। और जब दर्शन कोण का मान बढ़ा तो वही वस्तु आपको बड़ी नजर आएगी। और यही माइक्रोस्कोप के काम करने का सिद्धांत है। इस प्रकार से आपने देखा लाइट के बारे में प्रकाश क्या होता है, आपने देखा माइक्रोस्कोप का क्या सिद्धांत है काम करने का, आपने देखा टेलीस्कोप का क्या सिद्धांत है काम करने का। अब इसके बाद हम आपको समझाने जा रहे हैं प्रकाशिक यंत्रों की आवर्धन क्षमता, जिसको आप कहते हो magnifying power of optical instruments. देखो प्रकाशिक यंत्रों, और बेसिकली हम बात करें माइक्रोस्कोप या टेलीस्कोप, इसका मुख्य कार्य जानते हो क्या? अभी हमने समझाया आपको, दर्शन कोण के मान को बढ़ाना। तो किसी भी प्रकाशिक यंत्र द्वारा बने प्रतिबिंब द्वारा नेत्र पर बनाए गए दर्शन कोण तथा स्वयं वस्तु द्वारा नेत्र पर बनाए गए दर्शन कोण के निष्पत्ति को, मतलब रेशियो को, मतलब अनुपात को उस प्रकाशिक यंत्र की आवर्धन क्षमता कहते हैं। तो आप यूं कह सकते हो, देखो आवर्धन क्षमता का सिंबल क्या होगा, एम, कैपिटल एम। क्यों? आप देखना मैग्नीफाइंग पावर है ना, पहला वर्ड एम, तो यहां पे आप देखना capital M that is equal to अंतिम प्रतिबिंब द्वारा नेत्र पर बनाया गया दर्शन कोण। ठीक, इसका कोई सिंबल मान लो, मान लो थीटा। ठीक, अब उसके बाद स्वयं वस्तु द्वारा नेत्र पर बनाया गया दर्शन कोण, ठीक, अब आप इसको चाहो तो फाइव मान लो, इन दोनों का रेशियो निकालो, जो निकल के आएगा वही आवर्धन क्षमता कहलाएगी। और आपको समझाएं, मान लो हम आपसे कहें कि टेलीस्कोप की आवर्धन क्षमता 20 है, इसका मतलब यहाँ पे क्या हुआ कि जितना वस्तु की लंबाई है लगभग 20 गुना आपको दिखाई पड़ेगा। आप यूं कह सकते हो वस्तु जितना दर्शन कोण हमारे आपके नेत्रों पर बना रहा है बिना टेलीस्कोप का उपयोग किए, उसकी तुलना में अगर आप टेलीस्कोप का उपयोग कर लोगे तो 20 गुना अधिक दर्शन कोण बनाएगा, वस्तु बहुत बड़ी दिखाई पड़ेगी, 20 गुनी बड़ी दिखाई पड़ेगी लगभग। उसी प्रकार माइक्रोस्कोप, वस्तु बहुत छोटा है, नेत्र पर बनाए गए दर्शन कोण का मान क्या बहुत कम है, फाई का मान बहुत कम है। अगर आपसे कहें कि किसी माइक्रोस्कोप के लिए मतलब सूक्ष्मदर्शी के लिए आवर्धन क्षमता 25 है, इसका मतलब क्या हुआ कि जो वस्तु है बहुत छोटा है, हमारे आपके नेत्रों पर बहुत छोटा दर्शन कोण बना रहा है, अगर आप इस माइक्रोस्कोप का उपयोग करोगे, किसका, जिसके लिए आवर्धन क्षमता 25 है, कैपिटल एम का मान 25 है, तो जानते हो क्या करेगा, जितना वस्तु दर्शन कोण बना रहा है उसका 25 गुना बड़ा दर्शन कोण बनाएगा, वस्तु काफी बड़ी दिखाई पड़ेगी। ये आपने देखा आवर्धन क्षमता। और जानते हो इसकी कोई यूनिट नहीं होती है, क्योंकि ऊपर भी कोण नीचे भी कोण कट गया, मात्रकहीन विमाहीन राशि है। और जब कभी भी हम पढ़ाई करते हैं, चाहे टेलीस्कोप चाहे माइक्रोस्कोप, कैसे बना होता है उसकी संरचना देखी जाती है, प्रतिबिंब कैसे बनाता है ये समझा जाता है, और साथ ही साथ ये भी देखा जाता है कि इसकी आवर्धन क्षमता कितनी है। और जानते हो उसमें भी दो कंडीशन है। पहली कंडीशन कि जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने, मतलब 25 सेंटीमीटर दूर बने, उस समय आवर्धन क्षमता क्या होगी, उस समय माइक्रोस्कोप या टेलीस्कोप की लंबाई क्या होगी, ये आप पढ़ोगे। और उसी के बाद फिर हम सेकंड केस में पढ़ाई करेंगे कि अगर अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बन रहा हो, मतलब जानते हो उसको श्रांत नेत्र की अवस्था कहते हैं, जिसमें प्रतिबिंब अनंत पे बनता है उसमें हमारा जो नेत्र है बिल्कुल रिलैक्स कंडीशन में होता है, मांसपेशियां बिल्कुल ढीली होती हैं, नेत्र पर कोई जोर, कोई तनाव, कोई दबाव नहीं होता है। ऐसी कंडीशन में कब, जब अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बने, अनंत पे बने, उस समय सूक्ष्मदर्शी या दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता कितनी होगी, इसके फार्मूले का भी डेरिवेशन यहाँ पे किया जाएगा। अब हम शुरू करने जा रहे हैं दूरदर्शी, जिसको आप टेलीस्कोप कहते हो, के द्वारा बनाए गए प्रतिबिंब की आवर्धन क्षमता आप पढ़ने जा रहे हो। ठीक, उसके पहले आपको समझाएंगे कि दूरदर्शी में कैसे क्या लेंस लगा होता है, संरचना क्या होती है, काफी डिटेल स्टडी हम कराने जा रहे हैं। हम अगले शुरू करने जा रहे हैं दूरदर्शी। देखो दूरदर्शी में उसकी संरचना के बारे में बताने जा रहे हैं, कंस्ट्रक्शन कैसे क्या बना होता है आप समझना। एक सीधी रेखा हम खींच रहे हैं यहाँ पे ऐसे, ये अब एक लेंस बनाएंगे जिसका द्वारक बहुत बड़ा होगा। अभी हम समझाते हैं द्वारक क्या होता है, और फोकस दूरी भी बहुत अधिक होगी। आप लो ये, ठीक। अब कोई वस्तु लेंगे, ये मान लो कोई वस्तु है, ये इसका नाम ए और इसका नाम बी, ठीक। इससे प्रकाश किरणें निकलेंगी, लेंस पर आपतित होंगी, पीछे जाएंगी। अच्छा, आपने पढ़ रखा है वे प्रकाश किरणें जो मुख्य अक्ष के समांतर तो नहीं होती हैं परंतु आपस में समांतर होती हैं, लेंस से अपवर्तित होकर और फोकस तल पर कहीं केंद्रित होती हैं। तो ऐसी कंडीशन में आप देखना, यहाँ से प्रकाश किरणों को निकाल रहे हैं ऐसे। देखो हमने वस्तु दिखाया, बीच में गैपिंग है, तो इसमें जानते हो इस प्रकार की डिजाइन बना दी गई ऐसे। ये आप पूछोगे इसका मतलब क्या? इसका मतलब कि वस्तु बहुत बड़ी है लेकिन उसको छोटे में दिखाया जा रहा है। आप जानते हो छोटे के दिखाने का मतलब आप कह सकते हो कि भाई डॉट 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 करके दिखा देते, तो अगर चार पांच डॉट भी लगा दे तो भी हमारा काफी ऊपर चला जाता है ये। तो इसीलिए आपका एक प्रथा बन गई आपका कि इस प्रकार से छोटे में दिखाया गया, बीच में ऐसे अप्रॉक्सीमेटली इक्वल का सिंबल लगा दिया गया। ये माना गया कि वस्तु बहुत बड़ी है, नीचे का पोर्शन दिखाया गया, ऊपर का पोर्शन दिखाया गया और बीच में डैश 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 लगा, डैश को इस रूप में दिखाया गया। प्रकाश किरणें निकलेंगे, इस लेंस पर आपतित होंगे, फिर अपवर्तित होंगे, वहां पे प्रतिबिंब बनाएंगे, क्योंकि वस्तु बहुत दूर तो है। और आप जानते हो नियम, वे प्रकाश किरणें जो मुख्य अक्ष के समांतर तो नहीं होती हैं परंतु आपस में समांतर होती हैं, लेंस से अपवर्तित होकर फोकस तल पर कहीं केंद्रित होती हैं। और फोकस तल कहाँ पे होता है? फोकस पे ही। तो आप आगे देखना, हम यहां से प्रकाश किरण को निकालने जा रहे हैं, आप देखना ऐसे, और मान लो इसका फोकस यहीं पर है, इसी जगह पे, ये यहाँ पे इसके ठीक सामने, तो अगर यहाँ पे है तो यहाँ पे किसी तल की कल्पना कर लें, वो क्या कहलाएगा? इस लेंस का फोकस तल कहलाएगा। आप जानते हो जितनी भी किरणें आएंगी इनके समांतर, वो सारी की सारी फोकस तल पे केंद्रित होंगी। हम डायग्राम बना के दिखाते हैं आपको, आप देखना, ये ये ठीक। अब सारी किरणें यहीं पे सेंट्रलाइज होंगी, यहाँ पे। आप एक क्वेश्चन हमसे कर सकते हो कि कोई नियम है कि बस ऐसे सारी की सारी यहाँ पे सेंट्रलाइज होंगे, तो आपको बताएं नियम अभी हमने इसके पहले बताया भी था यहाँ पे कि देखो वे प्रकाश किरणें जो मुख्य अक्ष के समांतर तो नहीं होती हैं, मतलब ये जो आपका येलो कलर की लाइन है यही तो मुख्य अक्ष है, तो मान लो मुख्य अक्ष के समांतर तो नहीं है लेकिन आपस में तो समांतर है, ठीक। तो वे प्रकाश किरणें लेंस से अपवर्तित होकर फोकस तल पर कहीं केंद्रित होती हैं। तो ऐसी कंडीशन में अगर इसका फोकस आप देखना यहाँ पे मान लो इस जगह पे हम इसका नाम दे दें एफ ओ और यहाँ पे टू। आप पूछोगे टू क्यों लिखा? तो इसलिए लिखा कि इसका द्वितीय मुख्य फोकस है। तो ऐसी कंडीशन में सारी किरणें यहीं पे सेंट्रलाइज हुई, और जब यहाँ पे सेंट्रलाइज हुई तो यहाँ प्रतिबिंब बना, वास्तविक प्रतिबिंब बना, वस्तु के सापेक्ष उल्टा बना, और प्रतिबिंब बना के आपको दिखाएं ऐसे बना, ऐसे ये।
ये, ठीक। इसका नाम क्या है? ए बी। तो इसका नाम कुछ मान लो आप, मान लो इसका नाम है ए डैश बी डैश, या आप यूं कह सकते हैं ए वन बी वन करने थोड़ा ज़्यादा आसानी रहेगी। इसका नाम ए वन और इसका नाम बी वन, ऐसे, ठीक। अब देखो वस्तु है, वस्तु का ये टॉप है और ये वस्तु का बॉटम है, तो बॉटम का नाम ए है, तो जब प्रतिबिंब बना तो प्रतिबिंब के बॉटम का नाम क्या हो गया? ए वन हो गया। वस्तु के टॉप का नाम क्या बी है, तो प्रतिबिंब के टॉप का नाम क्या हो गया? बी वन हो गया। अच्छा, फिर आप पूछोगे यहाँ पे एफ ओ टू क्यों लिखा हुआ है? इसलिए लिखा हुआ है कि ये जो पॉइंट है इस लेंस का फोकस है। फिर आप पूछोगे ओ क्यों लिखा हुआ है? आप जानते हो ये जो आपका यहाँ पे लेंस है इसको अभिदृश्यक लेंस कहते हैं और इसको ओ से लिखते हैं, ठीक। तो यहाँ पे ओ ये, ठीक। तो अगर ओ हो गया तो इसी का तो आपका फोकस है, तो हमने एफ लिखा फोकस बिंदु के लिए, ओ लगाया क्योंकि इस लेंस का फोकस है, और टू क्यों लिखा? द्वितीय मुख्य फोकस है। और आप ये भी जानते हो यहां से लेके यहां तक की दूरी क्या कहलाती है? द्वितीय मुख्य फोकस दूरी, यानी आप यूं कह सकते हो ये एफ ओ, ठीक, ये और ये, ऐसे यहां से लेके यहां तक की दूरी। अब इसके बाद फिर आप आगे देखना, जानते हो अब एक पीछे लेंस और लगाएंगे और उस लेंस को हम क्या बोलते हैं? अभिनेत्र लेंस, या उसको बोलते हैं नेत्रिका, या इंग्लिश में बोलते हैं आई पीस। पहले डायग्राम बना के दिखाते हैं आपको दूसरे लेंस की, जानबूझ के हम कलर चेंज कर देना ताकि आपको समझने में आसानी रहे। आप देखना दूसरा लेंस ऐसे। अब ये लो, आप कह सकते हो कि इसकी तुलना में आपने मोटा क्यों बनाया, तो इसके पहले हम आपको पढ़ा चुके हैं, अगर ये मोटा है तो इसकी वक्रता ज़्यादा है, अगर वक्रता ज़्यादा होगी तो वक्रता त्रिज्या क्या होगी? कम होगी, और वक्रता त्रिज्या कम होगी तो फोकस दूरी भी कम होगी, और होनी भी चाहिए। आप जानते हो बिल्कुल नेत्र इसी में लगा के सटा के हम देखते हैं वस्तुओं को, इसलिए इसकी फोकस दूरी कम होनी चाहिए, इसलिए जानबूझ के इसको हमने मोटा बनाया इसकी तुलना में, कंपेरिजन में, ठीक। अब आप आगे देखना, जानते हो अभिदृश्यक लेंस के लिए ए बी क्या है? वस्तु, और अभिदृश्यक लेंस के लिए ए वन बी वन क्या है? प्रतिबिंब, और जो इसके लिए प्रतिबिंब है वो इसके लिए क्या? वस्तु, और ये क्या करेगा? अपना प्रतिबिंब अलग बनाएगा। तो आपको दिखाएं, आप देखो जब इसके लिए वस्तु हो गया तो पहले देखो ये इसका प्रतिबिंब बनाएगा कैसे। हम यहां से एक प्रकाश किरण समांतर निकालेंगे, उसके फोकस से गुजार देंगे, और एक किरण इसके प्रकाशिक केंद्र से गुजारेंगे जो बिना विचलित कराए सीधी गुजार देंगे, और जहां कहीं काट दिया, उधर काट दिया तो उधर, और उधर काट दिया तो इधर, वहीं प्रतिबिंब बन जाएगा। उस पार काटेगा तो वास्तविक प्रतिबिंब, और इस पार काटेगा तो आभासी प्रतिबिंब। चलो बना के दिखाते हैं आपको, आप देखना यहां से एक प्रकाश किरण हमने निकाला सीधे ऐसे ऐसे, ठीक, जारी प्रकाश किरण, ऐसे ऐसे, ठीक। और दूसरी प्रकाश किरण को इसके समांतर निकाला, ये लो, और जो समांतर निकला वो कहां से गुजरेगा? इसके फोकस से गुजरेगा। तो मान लो इसके फोकस से गुजरा, ठीक। इस लाइन को थोड़ा सा और बढ़ाते हैं, ये आपको फिर समझाएं, ये जो पॉइंट है ये, इसको हम ई से लिखेंगे, ई फॉर आई पीस, जिसको नेत्रिका या अभिनेत्र लेंस कहते हो। एक प्रकाश किरण प्रकाशिक केंद्र से गुजरी, बिना विचलित हुए बिल्कुल सीधी निकल गई, और दूसरी प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समांतर है, और जो समांतर है वो इसके फोकस से गुजरी। आप यूं कह सकते हो कि ये जो पॉइंट है एफ ई और टू, आप पूछोगे इसका मतलब क्या? कैपिटल एफ का मतलब क्या? फोकस बिंदु। कैपिटल ई का मतलब क्या? इसके लिए, आईपीस के लिए, और टू का मतलब क्या? द्वितीय मुख्य फोकस। तो ऐसी कंडीशन में आप आगे देखना, अगर आप यहाँ पे अपना नेत्र लगाओ, ठीक, तो यहाँ पे आपको प्रतिबिंब दिखेगा। अब आप पूछो प्रतिबिंब कहाँ दिखेगा, आपको फिर समझाएं, ये दोनों आगे जाके फैल रहे हैं ना, तो क्या आपको लगता है कि अगर आगे बढ़ाएं तो काट देंगे? कभी नहीं, कोई बात नहीं, आप पीछे बढ़ाओ, जहां कहीं काटेंगे वहां प्रतिबिंब बनेगा। इसको हमने पीछे बढ़ाया, ये लो ऐसे, ठीक, इसको हम पीछे बढ़ा रहे हैं उसी सीधाई में, आप देखो ये, ठीक, उन दोनों किरणों ने यहां पे आपस में काटा, बल्कि काटा नहीं, आप यूं कहो काटता हुआ प्रतीत हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि पीछे बढ़ाएंगे तो यहाँ पे काटती हुई प्रतीत हो रही है। इसका मतलब क्या हुआ कि इस वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? यहाँ पे बनेगा। कैसे बनेगा आपको दिखाते हैं। आप देखो ये ऐसे, ये, और इसका नाम कुछ मान लो आप, इसका नाम हो गया ए टू और यहाँ पे इसका नाम बी टू, ठीक। फिर आप कहोगे कि हमको दिखेगा कैसे, तो आप एक काम करो ना, अपना नेत्र यहाँ पे लगाओ। अब आप देखना, ये आपका नेत्र है, ठीक, और जब यहां से आप देखोगे तो आप जानते हो ये ए टू बी टू दिखाई पड़ेगा। आप यूं कह सकते हो वस्तु ए बी बहुत दूर, क्यों दूर, दूरदर्शी पढ़ रहे हो, ठीक। प्रकाश किरणें निकली, आप जानते हो नहीं, वे सभी प्रकाश किरणें जो मुख्य के समांतर तो नहीं होती हैं परंतु आपस में समांतर होती हैं, लेंस से अपवर्तित होकर फोकस तल पर कहीं केंद्रित होती हैं। तो इसका फोकस यहाँ पे था, यहाँ पे सेंट्रलाइज हो गया। अब इसके लिए ये क्या वस्तु कौन, ए बी, और इसके लिए प्रतिबिंब कौन, ए वन बी वन, और जो इसके लिए प्रतिबिंब वो इसके लिए क्या हो गया वस्तु, इसके लिए वस्तु का नाम क्या ए वन बी वन, और इसके लिए प्रतिबिंब का नाम क्या हो गया ए टू बी टू। आप देख रहे हो इसने प्रतिबिंब बनाया ए वन बी वन के पीछे बनाया, ए वन बी वन के सापेक्ष सीधा बनाया। आप पूछोगे सीधा कहाँ है, तो आप देखो ये भी नीचे ये भी नीचे, तो इसकी तुलना में सीधा हुआ कि नहीं हुआ, ठीक। और इसकी तुलना में बड़ा बनाया और डॉटेड बनाया, क्यों, आभासी प्रतिबिंब, क्योंकि आप आभास करोगे, वास्तव में किरणें तो उधर जाएंगी ना, आप यहाँ पे आभास तो कर रहे हो, तो आभासी प्रतिबिंब, ठीक। आप जानते हो इतना बड़ा प्रतिबिंब है, निश्चित रूप से बड़ा दर्शन कोण बनाएगा, आपको बड़ा दिखाई पड़ेगा वस्तु। आप देखो इसकी संरचना के बारे में आपको समझा रहे थे, देखना हम जानते हो एक मोटी सी नली लेंगे और नली का जो व्यास है, व्यास मीन्स क्या, डाया, डायमीटर, ठीक, वो यहां से लेके यहां तक की जितनी दूरी है इस व्यास के बिल्कुल ठीक बराबर हो। एक लंबी नली लेंगे, खोखली नली लेंगे, जब नली बोल रहे हैं तो खोखला ही होगा, और उसके एक सिरे पर ये लेंस लाके यहाँ पे सेट कर देंगे, ठीक। उसके बाद फिर एक दूसरी नली लेंगे, खोखली नली वो भी होगी, और उसके बाहरी सिरे पर इसको सेट कर देंगे और बड़ी नली के अंदर छोटी नली को पहना देंगे। आप पूछोगे क्या, हम दिखाते हैं आपको, सुनो। अब देखना, एक नली हमने ऐसे लिया, ये ऐसे, ठीक, नली है वायलेट कलर की, आप देख रहे हो, दो सिरा, एक सिरा इधर एक सिरा इधर, तो इस सिरे पे हमने यानी बाहरी सिरे पर क्या किया, इस लेंस को यहाँ पे फिट कर दिया। उसके बाद एक दूसरी नली लेंगे और उसमें क्या करेंगे, इसको सेट करेंगे। तो आप देखना, ये लो, एक दूसरी नली हम ले रहे हैं, ये लो, उस नली में हमने इस लेंस को सेट कर दिया। अब उसके बाद फिर दोनों लेंसों के बीच में एक अरेंजमेंट लगाएंगे यहाँ पे, आप देखना इस प्रकार से एक अरेंजमेंट होगा, ये ये ऐसे, ठीक। आप जानते हो इस प्रकार से दांतेदार एक व्यवस्था होगी। आप पूछोगे दांतेदार व्यवस्था कौन सा, आपने देखा होगा माइक्रोस्कोप टेलीस्कोप में एक बगल में नाब होती है, नाब घुमाओ तो आप जानते हो जो आईपीस है वो पीछे हटता है, फिर उल्टी दिशा में घुमाओ आगे आता है, तो उसी अरेंजमेंट को हम क्या बोलते हैं हिंदी में, दंतुर दंड चक्र व्यवस्था, तो उसको इंग्लिश में बोलते हैं रैकपिनियन अरेंजमेंट। तो ये रैकपिनियन अरेंजमेंट हो गया और यहीं पर एक छोटी सी नॉब होगी, हम दिखाते हैं आप लोग, एक छोटी सी यहाँ पे ऐसे नाब लगी होगी ऐसे, ठीक, और इसी नाब को घुमा घुमा के अगर आप चाहो तो आईपीस को उधर ले जा सकते हो या इधर ला सकते हो, आगे पीछे खिसका सकते हो। तो रही बात संरचना में, तो आप यूं कह सकते हो, आप जानते हो इसमें एक बड़े व्यास की एक नली होगी जिसके बाहरी सिरे पर एक उत्तल लेंस लगा होगा। अच्छा, लेंस के बारे में आपको समझाएं, ये लेंस पतला है और ये लेंस मोटा है। ये पतला है मतलब इसकी वक्रता त्रिज्या अधिक है, मतलब इसकी फोकस दूरी अधिक है और होनी भी चाहिए, दूरदर्शी है, दूर की वस्तु को देख रहे हैं। अच्छा, उसी प्रकार आओ यहाँ पे, ये आपका मोटा है तो मोटा तो इसकी वक्रता ज्यादा है तो इसकी वक्रता त्रिज्या कम है। अगर वक्रता त्रिज्या कम है तो निश्चित रूप से फोकस दूरी भी क्या होगी, कम होगी, और होनी भी चाहिए क्योंकि आप जानते हो अपने नेत्र को बिल्कुल इसी में सटा के हम देख रहे हैं, बिल्कुल टच नहीं कराना लेकिन बहुत करीब लाके हम देख रहे हैं यहाँ पे, ठीक। अच्छा, फिर हमने क्या किया, जो चौड़ी नली थी उसके बाहरी सिरे पे इसको सेट कर दिया, जो पतली नली थी उसके बाहरी सिरे पे इसको सेट कर दिया, फिर चौड़ी नली के अंदर पतली नली को पहना दिया। अब उसका यहाँ पे एक अरेंजमेंट लगा दिया, इसको हम बोलते हैं दंतुर्दंड चक्र व्यवस्था या इसको हम बोलते हैं रैक पिनियन अरेंजमेंट। अच्छा, और आगे सुनो, अब नीचे हवा में तो लटकेगी नहीं, तो नीचे भी कोई ना कोई बेस देना है, तो नीचे हमने कोई बेस देके इसको टिका दिया ऐसे। आप कह सकते हो स्लाइडिंग अरेंजमेंट है, तो उसको नाप घुमाएंगे ये आगे बढ़ेगा, उल्टा घुमाएंगे पीछे जाएगा, यानी इस प्रकार से आप जानते हो अदृश्यक लेंस ओ और आईपीस कैपिटल ई के बीच की दूरी को घटाई बढ़ाई जा सकती है और ये आपका इसी के ऊपर क्या करेगा, स्लाइड करेगा। आपने देखा संरचना कैसी होती है दूरदर्शी की, और आपने ये भी देखा कि प्रतिबिंब कैसे बनाता है ये। और जानकारी दें, यहां से लेकर यहां तक की दूरी को हम कहते हैं लेंस का द्वारक, एपार्चर, ठीक। इसका द्वारक बहुत बड़ा रखते हैं, क्यों बड़ा रखते हैं? क्योंकि आप जानते हो वस्तुएं बहुत दूर हैं, तो जब अधिक मात्रा में प्रकाश किरणें आएंगी प्रतिबिंब बनाएंगी तो प्रतिबिंब की चमक बढ़ जाएगी, स्पष्टता बढ़ जाएगी, प्रतिबिंब ज्यादा चमकदार बनेगा। इसीलिए हमेशा दूरदर्शी के द्वारक को आप समझना, द्वारक यहां से लेकर यहां तक की दूरी हमेशा बड़ा रखते हैं, इसकी फोकस दूरी बड़ी रखते हैं, क्यों? दूर स्थित वस्तुओं को देखना रहता है। अच्छा, इसकी तुलना में यहां पे आओ, इसका द्वारक छोटा रखते हैं, द्वारक समझ गए ना, अपर्चर, यहां से लेकर यहां तक की दूरी, इसी को हम बोलते हैं द्वारक। इसका द्वारक छोटा इसलिए रखते हैं कि द्वारक बड़ा कर देंगे तो आप जानते हो फालतू किरणें इधर से उधर से इधर से जाएंगी और मान लो प्रकाश किरणें आपके माथे पर पड़े, यहाँ पे पड़े, यहाँ पड़े, यहाँ पड़े, क्या फायदा? आप जानते हो देखोगे उसी से जो यहाँ पड़ेगी, ठीक। तो इसीलिए आपका इसका द्वारक यहाँ पे छोटा रखा जाता है, आईपीस का, नेत्रिका का, अभिनेत्र लेंस का। और ये लेंस जिसको आप अवदृश्यक लेंस कहते हो, ऑब्जेक्टिव लेंस कहते हो, इसका द्वारक बड़ा होता है, पतला होता है। एक नली में इसको फिट किया, एक नली में इसको फिट किया, दोनों को आपस में पहना दिया, ऊपर आपका रैक पिनियन अरेंजमेंट लग गया, नाप घुमा घुमा के आगे पीछे करो, ठीक है, वस्तुओं को देखो। अब हम आगे चलते हैं। दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता, मैग्नीफाइंग पावर ऑफ टेलीस्कोप, इसको लिखते हैं एम से, ठीक, दैट इज इक्वल टू, ये जानते हो बराबर क्या होगा, अंतिम प्रतिबिंब द्वारा नेत्र पर बनाए गए दर्शन कोण बटे वस्तु द्वारा नेत्र पर बनाए गए दर्शन कोण। आप पूछोगे अंतिम प्रतिबिंब क्यों आप बोल रहे हैं, आप देखना ये वस्तु है ए बी, अब दृश्यक लेंस ने इसका प्रतिबिंब यहाँ बनाया ए वन बी वन, ठीक, तो ये पहला प्रतिबिंब हो गया और इसके द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब इसके लिए वस्तु का कार्य करेगा और अंतिम प्रतिबिंब यही तो बना। तो अंतिम प्रतिबिंब मतलब क्या, ए टू बी टू द्वारा नेत्र पर बनाया गया दर्शन कोण बटे स्वयं वस्तु द्वारा, वस्तु मतलब क्या ए बी द्वारा नेत्र पर बनाया गया दर्शन कोण। तो पहले तो फार्मूला लिखते हैं M that is equal to, आप यहाँ पे देखना अंतिम प्रतिबिंब क्या नाम है, ए टू बी टू बनाया गया दर्शन कोण, ठीक। इस कोण को मान लो हम थीटा मान लेते हैं, अभी हम दिखाते हैं कोण कौन सा होगा, पहले फार्मूला लिख लें। बटे स्वयं वस्तु ए बी द्वारा नेत्र पर बनाया गया दर्शन कोण, ठीक, और इसको हमने मान लो फाई मान लिया, ये थीटा और ये फाई। तो आप यूं कह सकते हो M that is equal to theta upon phi. अब अगर हम थीटा और फाई का मान निकाल लें, इसी फार्मूले में रख दें, आवर्धन क्षमता निकल आएगी। तो सबसे पहले आपको समझना है कि थीटा का मान कैसे निकले, फाई का मान कैसे निकले, फिर थीटा का मान निकालेंगे, फाई का मान निकालेंगे, यहाँ पे रखेंगे। तो पहले हम चलते हैं थीटा के लिए। आप देखना फॉर थीटा, ठीक, थीटा क्या है, अंतिम प्रतिबिंब द्वारा नेत्र पर बनाया गया दर्शन कोण। अंतिम प्रतिबिंब कौन है, ए टू बी टू, और नेत्र कहाँ पे ये है, ठीक। अब आपको बताएं, जब कभी भी टेलीस्कोप का प्रयोग करते हैं, आपने भी किया होगा, आप बताओ, तो टेलीस्कोप को लिया, एक आंख बंद किया, एक आंख से आप देखते हो, तो क्या ऐसे करके देखते हो? नहीं, आप इसको बिल्कुल अपने आंख के पास लगभग क्या बिल्कुल सटा के देखते हो। आपका जो आंख होता है देखते समय नेत्रिका के बिल्कुल करीब होता है, स्पर्श करता है, नहीं भी स्पर्श करे तो बहुत कम दूरी पर होता है। अपनी सुविधा के लिए जानते हो क्या करेंगे, ये जो अभिनेत्र लेंस है जिसको आप नेत्रिका कहते हो, कैपिटल ई, हम इसी को अपना नेत्र मान लेंगे। ये हमारा नेत्र हो गया सुविधा के लिए, डेरिवेशन के लिए। तो अगर ये हमारा नेत्र हो गया, अंतिम प्रतिबिंब ए टू बी टू हो गया, तो आप जानते हो अगर ये नेत्र हो गया, ठीक, तो आप जानते हो एक लाइन यहां से गई, एक लाइन यहां से गई, तो बीच में जो कोण बना आप देखना ये, तो अंतिम प्रतिबिंब ए टू बी टू द्वारा नेत्र पर बनाया गया दर्शन कोण, ठीक, तो ये कितना हो गया थीटा। आप जानते हो थीटा के अति अल्पतम मानों के लिए लिमिट थीटा टेंड्स टू जीरो पे थीटा बराबर टेन थीटा। आप पूछोगे ये कहाँ से आ गया? आपको तो मैथ का एक पोर्शन है, limit theta tends to zero पे साइन थीटा बराबर थीटा और limit theta tends to zero पे कॉस थीटा बराबर वन। अगर दो मालूम है तो बाकी आप टेन से कॉसेक सब बता सकते हो। जैसे आपसे पूछें limit theta tends to zero पे टेन थीटा बराबर क्या होगा, तो आप जानते हो साइन थीटा बटे कॉस थीटा बराबर क्या होता है टेन थीटा, ठीक, और थीटा बटे वन, यानी कि आप यूं कह सकते हो कि limit theta tends to zero पे टेन थीटा बराबर थीटा या थीटा बराबर टेन थीटा। जो आपको आसान लगे आप यूज करो, लेकिन कब, हमेशा नहीं, जब थीटा का मान लगभग जीरो की ओर अग्रसर हो। तो ऐसी कंडीशन में आप देखना ये बराबर हो जाएगा, यहाँ पे क्या लंब बटे यहाँ पे आधार, ये लो, ठीक। तो आप यूं कह सकते हो theta that is equal to लंब, तो लंब के नाम पे आप देखो ए टू बी टू, ठीक, आधार, तो आधार के नाम पे ई ए टू, ठीक, अब इक्वल टू, अच्छा आप ध्यान से सुनना, कान आप हमारी तरफ लगाओ और निगाह डायग्राम पे लगाओ। आप देखना अगर आपसे कहें कि त्रिभुज E A two B two और त्रिभुज E A one B one दोनों समरूप हैं, ध्यान देना हम समरूप बोल रहे हैं, सर्वांगसम नहीं बोल रहे हैं। सर्वांगसम का मतलब क्या, सर्व अंग सम, सभी भुजाएं बराबर, सारे कोण बराबर, हम सर्वांगसम नहीं बोल रहे, समरूप बोल रहे हैं, डिजाइन सेम है। तो ऐसी कंडीशन में बड़े त्रिभुज में लंब आधार में जो अनुपात होगा वही अनुपात छोटे त्रिभुज में भी होगा। तो ऐसी कंडीशन में आप बोल सकते हो, देखो आप जानते हो यहाँ पे लंब के नाम पे कौन ए टू बी टू, आधार के नाम पे कौन ई से लेके ए टू, तो आप देखो A two B two upon E A two that is equal to, अब छोटे त्रिभुज में आ जाओ, कौन सा E A one B one, आप पूछोगे ए वन कहाँ लिखा है, यहाँ जगह नहीं थी हमने ऊपर लिख दिया है, ठीक। आप देखना तो ये बराबर हो जाएगा यहाँ पे, तो छोटे त्रिभुज में लंब का नाम कौन A one B one, A one B one अपान आधार का नाम कौन E A one, E A one. अच्छा शायद आप सोच रहे होगे यहाँ पे तो एफ ओ टू लिखा हुआ है, तो आपको फिर समझाएं, यही बिंदु एफ ओ टू भी है, यही बिंदु ए वन भी है। आप पूछोगे ये कैसे, देखो एफ ओ टू का मतलब क्या, जो अवदृश्यक लेंस है, ऑब्जेक्टिव लेंस, उसका एक फोकस भी है और साथ ही साथ आप देख रहे हो इसके लिए वस्तु का भी काम कर रहा है, तो इसीलिए आपका इसी पॉइंट को एफ ओ टू भी मानेंगे, आवश्यकता पड़ेगी इसी को ए वन भी मानेंगे और नीचे बी वन ऑलरेडी है, ठीक। अब आप आगे देखना इसमें, तो ऐसी कंडीशन में देखो थीटा बराबर क्या निकला A one B one upon E A one, इस बात को हम यहाँ पे यूज करेंगे ऊपर। अब हम चलते हैं फाई का मान निकालने के लिए, देखो फाई का मान कैसे निकले, Limit phi tends to zero पे टेन फाई बराबर फाई। या इसी को उल्टा करके भी लिख सकते हो, फाई बराबर क्या, टेन फाई। लेकिन फिर याद दिलाएं, हमेशा नहीं, जब फाई टेंड्स टू जीरो हो, मतलब फाई का मान जीरो की ओर अग्रसर हो। अच्छा, फाई है क्या चीज? स्वयं वस्तु द्वारा नेत्र पर बनाया गया दर्शन कोण। वस्तु कौन है? ए बी, ये, और नेत्र कहाँ पे? वहां। कैसे कोण दिखाया जाए? अब यहाँ पे देखो क्या सुविधा निकाली जाएगी, आपको बताएं। एक बात आप बताओ, ये क्या पढ़ रहे हो? टेलीस्कोप। टेलीस्कोप में वस्तु क्या है? बहुत अधिक दूर है। एक पहाड़ पे खड़े होकर दूसरे पहाड़ को देख रहे हो, अपने घर पे खड़े होकर किसी ग्रह नक्षत्र या तारे को आप देख रहे हो। आप यूं कह सकते हो यहां से लेकर यहां तक की दूरी मामूली दूरी नहीं, बहुत बड़ी दूरी है, और उसकी तुलना में ये दूरी एक प्रकार से क्या होगी? उपेक्षणीय। आप पूछोगे ये कैसे? भाई आप जानते हो टेलीस्कोप का सामने का पोर्शन है जो वस्तु की तरफ होता है, ठीक। ग्रह नक्षत्र तारा आप देख रहे हो, एक पहाड़ से खड़े होकर दूसरे पहाड़ को आप देख रहे हो, तो आप जानते हो दूरी बहुत ज्यादा हुई कि नहीं, लगभग किलोमीटर में हुई कि नहीं हुई। अच्छा, ये दूरी आपका कितना? आधा मीटर, एक मीटर, डेढ़ मीटर, दो मीटर, तीन मीटर, यही तो होगा। तो कहने का आशय यहाँ पे ये दूरी बहुत बड़ी है और इसकी तुलना में ये दूरी एक प्रकार से उपेक्षणीय है, ठीक। तो हम जानते हो क्या करेंगे, सुविधा हेतु हम अपने नेत्र को इसी पर स्थित मान लेंगे, अववीक्षक लेंस पर ही स्थित मान लेंगे, बल्कि आप यूं कहो कि अववीक्षक लेंस को ही हम अपना नेत्र मान लेंगे। कब? हमेशा के लिए नहीं, केवल फाई का मान निकालने के लिए। तो आप एक बात सुनो, अगर अववीक्षक लेंस को ही अपना नेत्र मान लेते हो, वस्तु यहाँ पे है तो इसके द्वारा नेत्र बनाया गया दर्शन कोण, यही तो हुआ, ठीक। ये आपका क्या हो गया? फाई, ये लो, ठीक। अब फाई का मान निकालना है तो आप जानते हो अगर ये कोण फाई हुआ तो निश्चित रूप से ये भी कोण तो फाई होगा, ये लो फाई। अब आप यहां पे आ जाओ, हमको फाई से मतलब है ना, चाहे इससे निकालो चाहे उससे निकालो, हमको कोण से मतलब है, हम इधर निकाल ले रहे हैं। आप पूछोगे इधर क्यों निकाल रहे हैं, हमको मालूम है यहाँ पे वस्तु की लंबाई ए वन बी वन है, यहाँ पे आया यहाँ भी आ जाएगा। आप आगे देखना, बराबर लंब बटे आधार बराबर। अब लंब हम इसी ट्रायंगल को पकड़ रहे हैं, नाम पकड़ो ओ ए वन बी वन, तो आप जानते हो लंब के नाम पे कौन, ए वन बी वन। आधार, आधार के नाम पे क्या, ओ ए वन, ये लो, ये फाई का मान निकल आया। अब थीटा और फाई के इन मानों को ऊपर कैपिटल एम वाले फार्मूले में रखेंगे, तो जरा रख के देखते हैं यहाँ पे। अब देखो M that is equal to theta upon phi, ठीक, दैट इज इक्वल टू, अब तो आप जानते हो थीटा का मान कितना, A one B one upon E A one, ठीक, अपान अब फाई की वैल्यू, तो फाई का कितना, A one B one अपान और यहाँ पे ओ ए वन, ये लो, ठीक। अब आप आगे देखना इसमें ए वन बी वन से A one B one cancel हो गया ऊपर नीचे, ठीक। तो यहाँ पे आप देख रहे हो M that is equal to, ये ऊपर चला जाएगा O A one upon E A one. आप यहाँ पे देखना ओ ए वन ऊपर आ गया, ठीक, ओ से लेके ए वन तक की दूरी। तो आप अच्छी तरीके से जानते हो ये पॉइंट इसका क्या है, फोकस। नियम लगा नहीं था, वे प्रकाश किरणें जो मुख्य अक्ष के समांतर तो नहीं होती परंतु आपस में समांतर होती हैं, लेंस से अपवर्तित होकर फोकस तल पर कहीं केंद्रित होती, यहीं तो केंद्रित हुई है, यहीं तो फोकस तल है। अगर यहाँ फोकस तल है तो ये क्या फोकस है, ठीक। तो यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी आप जानते हैं इस लेंस की यानी दृश्यक लेंस की फोकस दूरी कहलाएगी और एफ ओ से लिखी जाएगी, ठीक। तो ये हो गया प्लस एफ ओ। एक चीज आप ध्यान देना, यहाँ पे कैपिटल एफ है, यहाँ पे स्मॉल एफ है, हम कई बार आपको समझा चुके हैं। ये क्या फोकस बिंदु है, तो फोकस बिंदु को कैपिटल एफ से और ये फोकस दूरी है स्मॉल एफ से। अच्छा, उसके बाद चलो फिर E A one, E A one इसके लिए क्या ये वस्तु है और वस्तु की दूरी को यू से लिखते हैं, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, माइनस यू और यहाँ पे ई। आप पूछोगे यहाँ पे माइनस क्यों लगाया, आप जानते हो लेंस के बाईं तरफ की दूरी माइनस में, दाईं तरफ की दूरी प्लस में, ठीक। तो आप जानते हो जब ये दूरी नापनी हुई यहां से, तो आप जानते हो इसके लिए फोकस था, ये प्लस में लिखा गया। जब यहाँ पे नापना हुआ ये दूरी तो यहाँ से नापेंगे, इसके लिए वस्तु है तो हमने माइनस में लिखा। तो इस प्रकार से आप देख रहे हो यहाँ पे M M that is equal to minus F O upon U E, ये आपका निकला आवर्धन क्षमता का मेन फार्मूला। अब जानते हो हमको यहाँ पे दो केसेज में पढ़ाई करनी है। आप पूछोगे ये क्या, हमको यहाँ पे आवर्धन क्षमता निकालनी है तब जब अंतिम प्रतिबिंब मतलब कौन ए टू बी टू स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बन रहा हो, मतलब 25 सेंटीमीटर के दूरी पर बन रहा हो, जिसको कैपिटल डी से लिखते हैं, उस समय इसकी आवर्धन क्षमता क्या होगी। और उसके बाद फिर हमको पढ़ना है कि आवर्धन क्षमता तब क्या होगी जब अंतिम प्रतिबिंब ए टू बी टू कहां पे बने, अनंत पे बने। तो हम चलते हैं इसके बाद फिर केस फर्स्ट, और उसके पहले थोड़ा सा स्पेस बनाते हैं यहाँ पे, आप देखना केस फर्स्ट क्या, जब अंतिम प्रतिबिंब मतलब कौन, ए टू बी टू ये स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने, आप जानते हो मानव नेत्र वाले चैप्टर में हमने आपको पढ़ाया था स्पर्श दृष्टि की न्यूनतम दूरी स्वस्थ मनुष्य के लिए कितना होता है, 25 सेंटीमीटर, जिसको हम कैपिटल डी से लिखते हैं। ठीक, तो आप आगे चलो, आप देखना, मतलब आप ये जानना चाहते हो कि अगर ये ए टू बी टू हमारे नेत्र से कैपिटल डी दूरी पर बने, मतलब ये दूरी कितनी हो, कैपिटल डी, ठीक, तो आवर्धन क्षमता क्या होगी। आप चलो फॉर आई पीस, जिसको आप क्या कहते हो, नेत्रिका, ठीक, one upon V minus one upon U that is equal to one upon F, one upon V. तो आप जानते हो अंतिम प्रतिबिंब, ध्यान देना हम इसके लिए बात कर रहे हैं ना, इसके लिए वस्तु कौन है, ए वन बी वन, इसके लिए प्रतिबिंब कौन है, ए टू बी टू। और आप ये चाहते हो कि, आप जानते हो, और आप ये चाहते हो कि अंतिम प्रतिबिंब कहां बने, A two B two, capital D दूरी पर बने, तो वी की जगह पे क्या हो जाएगा, कैपिटल डी, लेकिन आगे माइनस का सिंबल। क्यों माइनस, लेंस के बाईं तरफ की दूरी माइनस सिंबल के साथ। फिर माइनस वन अपान यू, तो यू के जगह पे क्या हो जाएगा, आप देखना यू ई, भाई आप जानते हो यहां से लेके यहां तक वस्तु की दूरी, तो ये क्या हो जाएगा यू ई, ठीक, तो यू ई और यहां पे माइनस, ठीक, equal to one upon F, तो एफ की जगह पे एफ ई, लेकिन ये किस में, प्लस में। आप पूछोगे क्यों, उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा प्लस में होती है अवतल लेंस की फोकस दूरी माइनस में होती है। यहाँ पे तो उत्तल ही लगा, ये भी उत्तल, ये भी उत्तल, ये भी कॉन्वेक्स, वो भी कॉन्वेक्स, ठीक। हम हल करके पहले यूई का मान निकालेंगे, चलो निकालते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस वन अपान डी और minus minus plus one upon U E that is equal to one upon F E, ठीक। अब आप आगे देखना, वन अपान यू ई को यहीं पे रोक लो, उसको ट्रांसफर कर दो, तो one upon U E that is equal to one upon F E, और ये माइनस है ना, इधर गया प्लस हो गया, वन अपान डी, यहाँ पे आप आ जाओ, डी इंटू एफ ई, ये एलसीएम हो गया। तो आप जानते हो जब सॉल्व करोगे यहाँ पे, तो यहाँ पे डी और यहाँ पे क्या आ जाएगा एफ ई, ये तो यू ई, तो यू ई बराबर D into F E upon और डी प्लस एफ ई, ये यू ई का मान निकला। अब यू ई के इस मान को इसमें फीड करो, आप इसको इक्वेशन नंबर कोई मान लो, इक्वेशन नंबर फर्स्ट, तो आप यूं कह सकते हो यू ई के मान को समीकरण एक में रखने पर, तो जब आप रखोगे यहाँ पे तो आप देखना M that is equal to minus F O upon, ठीक, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा D into F E upon D plus F E, ये ठीक। आप यहाँ पे कह सकते हो, आप देखना M that is equal to minus, ठीक, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, अब देखो डी प्लस एफ ई ऊपर चला जाएगा ना, तो यहाँ पे आ जाएगा F O upon F E, हमने ये कवर किया, ठीक। अच्छा ये ऊपर चला जाएगा तो यहाँ पे हो जाएगा डी plus F E upon, और ये डी नीचे, ये ये आ गया। एक बार आप चेक करो, माइनस तो माइनस, एफ ओ और एफ ई ये, ठीक, हमने F O upon F E कर दिया, ठीक, और फिर डी प्लस एफ ई ये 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 ऊपर चला गया तो डी प्लस एफ ई ऊपर आ गया, आप देखना, और फिर आपका ये डी बचा तो डी आपका इसके नीचे यहाँ पे एडजस्ट हो गया। बोलो क्लियर है कि नहीं? अब एक काम करो आप, M that is equal to minus F O upon F E, और यहाँ पे आपका हो जाएगा D upon D plus F E upon D, और डी से डी कैंसिल, ठीक, तो यहाँ पे हो जाएगा M that is equal to minus F O upon F E, और यहाँ पे हो जाएगा one plus F E upon D. ये इसी को लिख के आप पहले पैक कर दो। ये आवर्धन क्षमता का फॉर्मूला निकला तब जब अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बने, स्पष्ट दृश्य की न्यूनतम दूरी पर बने। आप एक काम कर सकते हो, यहाँ पे कैपिटल डी कर दो सफिक्स में, कैपिटल डी कर दो सफिक्स में, कैपिटल डी कर दो सफिक्स में, और यहाँ पर भी कैपिटल डी कर दो सफिक्स में। आप पूछोगे क्यों? देखो ये आवर्धन क्षमता का व्यापक सूत्र है, जनरल फार्मूला है, हर केस में अप्लाई होगा, लेकिन ये आपका जनरल फार्मूला नहीं है, कंडीशनल फार्मूला है। और कंडीशन क्या है, ये आवर्धन क्षमता का फार्मूला तब लिखा जाएगा, तब माना जाएगा जब अंतिम प्रतिबिंब ए टू बी टू कहाँ बने, स्पष्ट दृश्य की न्यूनतम दूरी पर बने, मतलब 25 सेंटीमीटर दूर बने। अब इसी केस में अगर हम आपसे पूछें कि तो दूरदर्शी की लंबाई क्या होगी, तो पहले तो इसकी डेफिनेशन आपको बताएं। किसी भी दूरदर्शी में अवदृश्यक लेंस कैपिटल ओ और नेत्रिका कैपिटल ई के बीच की दूरी को हम दूरदर्शी की लंबाई कहते हैं। थोड़ा सा स्पेस बनाते हैं, आप देखना, तो एल और यहाँ पे कैपिटल डी। कैपिटल डी क्यों? क्योंकि उस समय की लंबाई आप निकाल रहे हो जब अंतिम प्रतिबिंब ए टू बी टू कहाँ बन रहा है, 25 सेंटीमीटर दूर बन रहा है, जिसको आप कैपिटल डी से लिखते हो, ठीक। तो आप देखो यहां से लेके यहां तक की पूरी दूरी हमको चाहिए, ठीक। तो आप एक काम करो, यहां से लेके यहां तक की दूरी कितनी है, एफ ओ, ठीक। आप यूं कह सकते हो ओ और ए, इसका नाम ओ, इसका नाम ए, ठीक। और फिर ए ई प्लस ए ई, ये लो। तो आप आगे चलो, एल डी, एल मतलब लेंथ, डी मतलब क्या कि अंतिम प्रतिबिंब ए टू बी टू स्पष्ट दृश्य की न्यूनतम दूरी पर बन रहा है, ठीक, ओ ए। तो ओ ए का मतलब क्या हुआ, इसके लिए क्या फोकस ही तो है, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, F O plus A E, मतलब यहां से लेकर यहां तक की दूरी। तो आप जानते हो इसके लिए क्या है, वस्तु है, और वस्तु की दूरी यू से लिखी जाएगी, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यू ई। चलो ये लो, और जहां पे यू ई का मान अभी आप इसके पहले निकाले तो वही मान तो आपने यहाँ पे रखा है। अब आपने देखा कि इस नंबर फर्स्ट में आवर्धन क्षमता का फार्मूला आपने निकाल लिया, दूरदर्शी की लंबाई आपने निकाल ली। अब हम चलते हैं केस नंबर सेकंड में। केस नंबर सेकंड में क्या होगा, हम तब आवर्धन क्षमता निकालेंगे जब अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बने, अनंत पर बने, नेत्र हमारा क्या शांत नेत्र की अवस्था में हो, ठीक। आप देखना केस सेकंड, श्रांत नेत्र की अवस्था में आवर्धन क्षमता, ठीक, ध्यान से सुनना। देखो श्रांत नेत्र की अवस्था कहते कब है? जब अंतिम प्रतिबिंब मतलब कौन, ए टू बी टू कहाँ बने? अनंत पे बने। और आप ये भी जानते हो अनंत प्रतिबिंब कब बनता है? जब वस्तु कहाँ पे होता है? फोकस पे। ठीक, हम आईपीस की बात करें जिसका नाम हमने ई से लिखा हुआ है, इसके लिए वस्तु कौन है? ए वन बी वन। ठीक, और इसके लिए प्रतिबिंब कौन है? ए टू बी टू। और इस कंडीशन में ए टू बी टू यहाँ ना बने, कहाँ बने? अनंत पे बने। तो आप जानते हो अनंत पे तब बनेगा जब इसके लिए जो वस्तु ए वन बी वन वो इसके फोकस पर होगा। तो पहले तो हम आपसे डिस्कशन करें, आप सुनो। आप देखो इस समय अगर आपसे पूछें कि यहां से लेकर यहां तक की जो दूरी है मतलब यूई, ठीक, यूई का मान बताओ एफ ई के मान से कम है कि ज्यादा है कि बराबर है? तो जरा हम समझाएं आपको, आप सुनो, अगर यूई का मान एफ ई के मान से ज्यादा होता तो प्रतिबिंब इस पार न बनता, प्रतिबिंब उस पार बनता, पर्दे पर बनता, वास्तविक बनता, वस्तु के सापेक्ष उल्टा बनता। लेकिन नहीं, आप जानते हो प्रतिबिंब उस पार नहीं बना है, इस पार बना है, इसका मतलब कि ये नहीं होगा। ठीक, अच्छा आगे चलो, यू ई अगर बराबर हो जाए एफ ई के तब क्या होगा? मतलब इसके लिए वस्तु की दूरी फोकस दूरी के बराबर हो जाए तो निश्चित रूप से प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? अनंत पे बनेगा, और यही तो हम चाहते हैं इसमें। अच्छा यहीं पे जानकारी आपको दें, अगर यू ई का मान छोटा हो एफ ई से, ठीक, तब प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? वस्तु के पीछे बनेगा, वस्तु के सापेक्ष सीधा बनेगा, वस्तु से बड़ा बनेगा और आभासी बनेगा। आप देखो सब कुछ हुआ है यहाँ पे। देखो नेत्रिका के लिए कैपिटल ई के लिए वस्तु कौन? ए वन बी वन, और इसके लिए प्रतिबिंब कौन? ए टू बी टू। ये भी किधर नीचे, ये भी किधर नीचे, आप देख रहे हो वस्तु के सापेक्ष यहाँ पे क्या बड़ा प्रतिबिंब बना, वस्तु के सापेक्ष सीधा प्रतिबिंब बना, ठीक, और आभासी प्रतिबिंब बना। मतलब ये जो कंडीशन अभी तक आप पढ़ रहे थे वो एक कंडीशन था, आप पढ़ चुके हैं। अब जो कंडीशन आप पढ़ने जा रहे हो ये सात नेत्र की अवस्था में, तो अनंत पे प्रतिबिंब तब बनेगा जब वस्तु की दूरी फोकस दूरी के बराबर हो, मतलब ये आप पढ़ने जा रहे हो हम, ठीक। आप आगे देखना, तो इसके लिए क्या करें हम, तो आप जानते हो अब इसको रैकपिनियन अरेंजमेंट के माध्यम से इसको आप पीछे खिसकाओ, किसको? नेत्रिका को। जब पीछे खिसकाओगे, जैसे आप सुनो इसका फोकस मान लो यहां पर है ऐसे, ठीक, तो आप इसको जब पीछे थोड़ा सा खिसकाओगे तो आप जानते हो ये भी खिसक के यहाँ पे आ जाएगा, और पीछे खिसकाओगे खिसक के यहाँ पे आ जाएगा, और पीछे खिसकाओगे खिसक के बिल्कुल यहीं पे आ गया।
क्या खिसक के आ गया इसका फोकस, और जैसे ही फोकस पे पहुंचा ए वन बी वन, देखो ए वन बी वन तो उसी जगह पे, आप खाली नेत्रिका को खिसका रहे हो, दाईं तरफ खिसका रहे हो, और इतना खिसकाया कि नेत्रिका का फोकस कहां पे आ गया, इसी जगह पे ए वन पे आ गया। आप यूं कह सकते हो इसका फोकस भी वहीं पे, इसका फोकस भी वहीं पे, ठीक। अब आप सुनो, तो जब आप जानते हो इसके लिए वस्तु ए वन बी वन इसके फोकस पे आ जाएगा तो प्रतिबिंब यहां नहीं बनेगा बल्कि कहां बनेगा, अनंत पे। अभी उसका भी डायग्राम बना के आपको दिखाते हैं, फिलहाल अभी आप देखो यहाँ पे, ठीक। तो ऐसी कंडीशन में आप जानते हो M that is equal to minus F O upon U E, यहाँ पे यू ई लिखा है ना, और अनंत पर प्रतिबिंब बनने के लिए आप जानते हो यू ई का मान कितना होना चाहिए, एफ ई के बराबर, ठीक। तो आप यूं कह सकते हो M that is equal to minus F O upon F E, ये आवर्धन क्षमता निकली टेलीस्कोप की, कब, जब अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बने, अनंत पर बने। आप चाहो तो यहाँ पे सफिक्स में इनफाइनाइट लिख सकते हो, यहाँ पे इनफाइनाइट लिख सकते हो, ठीक। और इसी कंडीशन में अगर दूरदर्शी की लंबाई आपसे पूछें L infinite that is equal to, तो यहां से लेके यहां तक की दूरी, तो ये दूरी कितनी, एफ ओ। आप जानते हो ये इसके लिए क्या फोकस तो है, और आप जानते हो ये भी इतना खिसका चुके हो कि इसका फोकस कहां पे, इसी जगह पे आ चुका है, ठीक। तो ऐसी कंडीशन में यहाँ पे क्या हो जाएगा, एल और यहाँ पे ये infinite that is equal to F O plus F E, ये दूरदर्शी की लंबाई निकली। पहला केस आपने देखा, आवर्धन क्षमता देखा, पहले केस में दूरदर्शी की लंबाई देखी, फिर दूसरा केस आपने देखा आवर्धन क्षमता आपने देखा, फिर दूसरे केस में आपने दूरदर्शी की लंबाई देखी। अब इसका डायग्राम कैसे बनेगा, तो डायग्राम के लिए आपको समझाएं, पहले इसको हम हटाते हैं, थोड़ा स्पेस बनाते हैं। एक हमसे गलती हुई, आई यहाँ पे लिखना छूट गया है, ये इस डायग्राम को थोड़ा बड़ा करते हैं, आप देखना, हम इसको इधर खिसकाने जा रहे हैं, ये इस प्रकार से, ये ये लेंस हो गया, बहुत दूरी पर कोई वस्तु रखी है, ये वस्तु, ये ऐसे, ये वस्तु का नाम ए बी, वस्तु से प्रकाश किरणें निकली, ये <clears throat> ठीक। अब इसी के समांतर कुछ किरणों को और निकालते हैं, और उसी प्रकार से यहाँ पे आओ, ये मान लो इस लेंस का फोकस यहाँ पर है तो सारी किरणें फोकस तल पे जाएंगी। जहाँ फोकस है वहीं पे एक तल की कल्पना करो, वही फोकस तल, ये लो। ठीक, अब ये किरण इधर से आई, ये किरण इधर से आई, ये किरण इधर से आई, इसका फोकस यहीं पर है, सारी किरणें फोकस पर जाके सेंट्रलाइज हो गई ऐसे, तो इसका प्रतिबिंब ये बना, ये। ठीक, इसका नाम ए बी है तो इसका नाम हो गया ए वन और इसका नाम हो गया बी वन। ठीक, हमने क्या किया, नेत्रिका को उधर खिसका रखा है, इतना खिसकाया इतना खिसकाया कि नेत्रिका का फोकस कहाँ पे आ गया, यहीं ए वन पे आ गया। ठीक, तो इधर नेत्रिका बनाते हैं, आप देख लो, अभी हमने समझाया था नेत्रिका को मोटा क्यों बनाते हैं, फिर वही मोटा रहेगा, वक्रता ज़्यादा होगी, वक्रता ज़्यादा होगी, वक्रता त्रिज्या कम होगी, वक्रता त्रिज्या कम होगी तो फोकस दूरी कम होगी, और नज़दीक हमको नेत्र लगा के सटा के देखना ही है, ज़्यादा फोकस दूरी करने की आवश्यकता क्या है। ठीक, अब इसके बाद आप देखना इससे प्रकाश किरणें निकली। ठीक, आपको सारी किरणें सब अलग अलग दिखाई पड़े, इसलिए हम कलर चेंज कर ले रहे हैं। ठीक, आप देखना तो एक प्रकाश किरण तो ये निकली ऐसे, और एक प्रकाश किरण यहां से ये ऐसे गई प्रकाशिक केंद्र से, प्रकाशिक केंद्र वाली बिना विचलित हुए बिल्कुल सीधी निकल गई। ठीक, अच्छा ये वाली कहां से गुजरेगी, जानते हो, इसके फोकस से गुजरेगी। चलो तो ये वाली जो दूसरी किरण है इसके फोकस से गुजरी, ये आप देखना ये इधर बिना विचलित हुए बिल्कुल सीधी, और ये आप जानते हो नेत्रिका के, ये कैपिटल ई है ना, ये लो, इसके मुख्य अक्ष के क्या समांतर तो है, और मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकाश किरणें अपवर्तन के पश्चात फोकस से होकर गुजरती हैं। तो आप जानते हो इसका फोकस यहाँ पे है, ये फोकस से ऐसे गुजरी। ठीक, अब आप बताओ आपको क्या लग रहा है कि आगे जाके काट देगा? बिल्कुल नहीं, ये दोनों समांतर हैं, आगे नहीं काटेगा, और आगे छोड़ो ये पीछे भी नहीं काटेगा। तो ऐसी कंडीशन में आप देखना, अगर यहाँ पे अपना नेत्र की आप कल्पना करो, ये आपका नेत्र हो गया। अगर आपसे पूछें कि बताओ ये दोनों किरणें कहाँ से आ रही हैं, तो आप यही तो कहोगे सर प्रकाश तो सीधी रेखा में चलता है। आप तुरंत स्केल उठाओगे और बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में पीछे आप इधर की तरफ लाओगे, ठीक, लाते हैं। आप देखो, आप देखो ये, ठीक, मतलब ये जो किरणें हैं ना उधर काटेंगे ना इधर काटेंगे, मतलब प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, अनंत पे बनेगा। ठीक, ये अवस्था कौन सी अवस्था कहलाई, श्रांत नेत्र की अवस्था। अब वही पुराना, एक चौड़ा पाइप लेंगे, उसके एक सिरे पे इसको टाइट करेंगे, ये ये, ठीक, फिर एक पतला पाइप लेंगे, उसके बाहरी सिरे पे इसको टाइट करेंगे, ये, ठीक। फिर आप जानते हो इन दोनों के बीच में रैक पिनियन अरेंजमेंट आपका हो जाएगा ऐसे, ये, ठीक। फिर यहाँ पे एक अरेंजमेंट हो गया, नॉब जिसको आप कहते हो, ये, ठीक। और इसी नाब को घुमा घुमा के इसको आगे पीछे करके आप चाहो तो प्रतिबिंब स्पर्श दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बनाओ 25 सेंटीमीटर पे, और अगर आप चाहो तो प्रतिबिंब को शांत नेत्र की अवस्था में बनाओ, मतलब कहाँ पे बनाओ, अनंत पे। इस लेक्चर को आपने देखा, आप कमेंट करके जरूर हमको बताना कि हमारी मेहनत आपके लिए यूजफुल है कि नहीं है। इस वक्त रात के 2 बज रहे हैं, हम जानना चाहेंगे कि हमारी वीडियो को आप कितने बजे देख रहे हो, कमेंट करके ज़रूर बताना। और कुछ कमी दिखी हो तो उस कमी को कमेंट में आप लिखना, हम कोशिश करेंगे अगली वीडियो में उस कमी को पूरा दूर करने के लिए। हम जो भी मेहनत कर रहे हैं केवल आपके लिए कर रहे हैं, हम चाहते हैं कि हमारी पूरी मेहनत आपके लिए सार्थक रहे, इसलिए कुछ कमी दिखे तो आप जरूर हमको कमेंट करके बताना। अच्छा लगे तो भी बताना क्या अच्छा लगा, ताकि वही फिर आगे भी आपको दिखाने की कोशिश करें। कुछ कमी दिखे तो बताना क्या कमी दिखी, जिससे कोई कमी दोबारा फिर आपके सामने ना आवे। और इस प्रकार से आप पढ़ाई करते रहो। अभी तो ऑप्टिक्स सीरीज चल रही है, इसके अलावा आप जानते हो इलेक्ट्रिसिटी, मैग्नेटिज्म पूरी पूरी सीरीज आपका अवेलेबल है। मेरी पूरी कोशिश होगी कि हम पूरा का पूरा सिलेबस फ्री ऑफ कॉस्ट अपने इसी चैनल पे आपको उपलब्ध कराएं। बस आपको सिर्फ इतना करना रहेगा कि हमारे चैनल के लिंक को आपके जितने भी क्लासमेट हैं उन तक आप पहुंचाओ। बस आप अपनी जिम्मेदारी निभाओ, हम अपनी जिम्मेदारी निभाएंगे। देखना कौन बेहतर अपनी जिम्मेदारी निभाता है। That's all, best of luck. लेकिन उसके पहले आपको होता है, मिलते हैं अगले लेक्चर में, लेक्चर नंबर 18 में। अब ये खत्म नहीं हुआ है, लेक्चर नंबर 18 में हम माइक्रोस्कोप के बारे में पढ़ाएंगे ठीक इसी प्रकार से कि माइक्रोस्कोप क्या होता है, कैसे उसकी संरचना होती है, कैसे वो वर्क करता है, उसका मैग्नीफाइंग पावर क्या होगा, वो भी तब जब अंतिम प्रतिबिंब स्पर्श जिसके न्यूनतम दूरी पर बने तब क्या होगा, जब अनंत पर बने यानी शांत नेत्र की अवस्था में हो तब क्या होगा। पूरा का पूरा चैप्टर खत्म कराएंगे। That's all, best of luck. मिलते हैं अगले लेक्चर नंबर 18 में बहुत जल्द।